नाना पाटेकर के बाद अब नवाजोदीन सिद्धी की से लोहा लेंगे रजनीकांथ पेटा का मोशन पोस्टर रिलीज साउथ फिल्मों के सुपरस्टार रजनीकांथ फिल्म काला के बाद एक बार फिर से अपने फ्यान्स के लिए खास तोर्फा लेकराएं हैं शुकरवार को रजनीकांथ की नई फिल्म का पहला मोशन पोस्टर रिलीज हो गया है उनकी इस फिल्म का नाम पेटा है बताया जा रहा है कि इस फिल्म की शूटिंग लंबे समय से चल रही है लेकिन इसका नाम तयम नहीं हुआ था अब मेकर्ज ने फिल्म का नाम तेकर के इसका पहला मोशन पोस्टर रिलीज कर दिया है खबरों की माने तो पेटा में रजनी कांथ के अलावा बलेवोड एक्टर नवाज उदीन सिद्धी की नज़र आएंगे बात करें मोशन पोस्टर की तो इसमें रजनी कांथ एक्शन अवतार में दिख रहे है पेटा के पहले मोशन पोस्टर को देखने के बाद रजनी कांथ के फैंस के बीच इस फिल्म के ट्रेलर और रिलीज डेट जानने की एक साइटमेंट भी बढ़ गई है वही नवाज उदीन सिद्धी की के फैंस के लिए खास बात यह है कि इस फिल्म से वेह साउथ फिल्मों में अपना डेब्यू कर रहे है पेटा का पोस्टर सोशल मीडिया पर काफी वाहल हो रहा है इस फिल्म का निर्देशन कार्तिक सुबाराज कर रहे है वहीं बात करें बीते दिनों रिलीज हुई रजनी कांत की फिल्म काला की तो इस फिल्म ने जाती विवस्था और मौझूदा राजनीतिक माहौल को लेकर नए सिरे से विमर्ष पैदा करने की कोशिश की थी काला विलेन की भूमिका में बलिवूड के दिगजेक्टर नाना पाटे कर थे